visit के दौरान सोमवार को दोनों देशों के बीच सात समझौते हुए। मोदी ने Kenya को 30 फील्ड एंबुलेंस तोहफे में दी है, जिन्हें वहां की डिफेंस फोर्सेस यूज करेंगी। दोनों देशों के डेलीगेशन के बीच भी बातचीत हुई। बाद में ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी किया गया और उसके बाद मोदी ने यूनिवर्सिटी ऑफ नैरोबी के स्टूडेंट्स के बीच स्पीच दी। पाकिस्तान का नाम लिए बिना कहा, नफरत और हिंसा के उपदेश देने वाले लोगों से समाज को खतरा है। जो लोग आतंकियों को पनाह दे रहे हैं और राजनीतिक हथियार के रूप में उनका इस्तेमाल कर रहे हैं, उनकी निंदा की जानी चाहिए। तो सात समझौते हुए जिस पर हस्ताक्षर किया, वहीं पाकिस्तान का नाम लिए बिना पाकिस्तान पर भी हमला किया और आतंकवादियों को पनाह देने वाली बात नरेंद्र मोदी ने कही।